नमस्कार साथियों, RAS 360 के मंच पे आप सभी साथियों का तहे दिल से हार्दिक स्वागत है। मेरा परिचय नवीन शर्मा, केंद्र सरकार में भारी उद्योग मंत्रालय के अंतर्गत मेरा विभाग आता है। तकरीबन 8 साल से मैं वहां पे कार्यरत हूं। इसके अलावा यूपीएससी और आरपीएससी के तमाम भर्तियों के लिए समय समय पे, चाहे पहले अनअकैडमी पे काम किया हो, चाहे अभी खुद के प्लेटफॉर्म पे काम कर रहा हूं, आप लोगों के लिए कंटेंट लाने का पूरा मेरी प्रयास, पूरी मेरी कोशिश। साथियों, यूपीएससी मुख्य परीक्षा मेंस एग्जाम 16-17 दो बार जो मैंने क्वालिफाई किया, उसका अनुभव आपको इस मंच के माध्यम से देने की मेरी पूरी कोशिश हमेशा रहेगी। आज मैं आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट विषय लेकर आया हूं, RAS PRE 2021 और RAS PRE के जो आगामी एग्जाम होगा उसमें हम क्या रणनीति अपनाएं, उसको समझने के लिए पहले यह समझना बेहद और अहम है कि सवाल कौन से विषयों से कितने आते हैं। देखिए, चर्चा तब तक इनकम्प्लीट है जब तक आपको यह पता ना हो कि आरपीएससी का जो लेटेस्ट ट्रेंड है, जो लेटेस्ट ट्रेंड को वो फॉलो कर रहा है, उसके अनुसार या उसके अकॉर्डिंग वो किन टॉपिक से किस प्रकार के सवाल पूछ रहा है। तो साथियों, एक छोटी सी जानकारी, RAS 360 app जिसका डिस्क्रिप्शन आपको इस वीडियो में मिलेगा, और RAS 360 मेरा टेलीग्राम चैनल भी है जहां मैं PDF current affair की बातें करता रहता हूं eo/RO के लिए और RAS के लिए भी। आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक देख सकते हैं। तो यहां पे RAS 360 app पे मैंने RAS और EO के लिए एक विशेष बैच स्टार्ट कर दिया है, जिसका अवलोकन आप ऐप पे जाके करें। खैर, आज मैं बात करते हैं डिटेल में कि कौन से टॉपिक से कितने सवाल आए और उसको कैसे एनालिसिस में करना है। देखिए साथियों, चाहे RAS 2016 की परीक्षा हो, 18 का एग्जाम हो और 21 का एग्जाम हो, ठीक है, कुछ कुछ चेंजेस हुए हैं, सिलेबस में चेंजेस किए गए, 21 में सिलेबस के अंदर परिवर्तन किया गया। हो सकता है कि जो RAS 22 का जो नोटिफिकेशन की बात भी मैं करूंगा आपसे, 22 की जो आपकी भर्ती आएगी इसके अंदर क्या चेंजेस होंगे सिलेबस में, कुछ चेंजेस हो सकते हैं, वो देखने को मिलेगा। हर बार आरपीएससी सिलेबस में कुछ ना कुछ परिवर्तन करता है, ये फैक्ट है। तो 16, 18, 21 का एवरेज निकालें तो मैंने सोचा कि बेटर यह है कि 2021 का जो एनालिसिस है वो आपके सामने यहां पे कर दिया है। किस विषय को ज्यादा इंपॉर्टेंस दी जाए प्री में मैक्सिमम स्कोर करने के लिए, ठीक है भाई, यह संभव किसी के लिए नहीं होता कि हर टॉपिक को उतनी ही गहराई से पढ़ ले कि हर सब्जेक्ट में हर टॉपिक में उसकी मास्टरी हो जाए। तो हमको यहां पे क्या अपनाना है, jack of all trades master of none. ये एडमिनिस्ट्रेटिव एग्जाम जो है ये क्या चेक करता है आपका, कि आपको उस सब्जेक्ट की एक बेसिक समझ, जनरल ओवरव्यू है कि नहीं। तो jack of all trades master of none वाली थ्योरी पे हम काम करेंगे। यहां पे Rajasthan history art and culture, Rajasthan का इतिहास, कला एवं संस्कृति, ठीक है, जिसमें कि राजस्थान के हिस्ट्री के तकरीबन 2 से 3 सवाल थे जो पूरी तरह से राजस्थान की जो आपका इतिहास है उस पर आधारित थे, और कला और संस्कृति से ज्यादा सवालों को कवर किया गया था पिछली 2021 की परीक्षा में। तो तकरीबन 14 सवाल आपके पूछे गए इस विषय Rajasthan history art and culture से, तकरीबन 14 क्वेश्चन आते हैं। बहुत अहम और बहुत इंपॉर्टेंट बात, ये 14 सवाल, 150 सवाल, 180 मिनट, RS pre का नेचर, जिसमें 3 घंटे में आपको 150 सवाल करने पड़ते हैं। 14 जो है Rajasthan history art and culture से आए, तो इसको नेग्लेक्ट नहीं कर सकते। मैंने देखा कुछ साथी मुझसे टेलीग्राम पे, इस RAS 360 मेरे ऐप पे, RAS 360 Telegram channel पे लगातार पूछते हैं, मुझे व्हाट्सअप भी करते हैं कि कॉल करते हैं कि ये हमने हिस्ट्री नहीं पढ़ा है, हमने आर्ट एंड कल्चर नहीं पढ़ा है, हम छोड़ देंगे ऐसे। अरे बंधुओं, मित्रों, नहीं छोड़ना है। कंपटीशन लगातार बढ़ रहा है। पिछली बार कट ऑफ गई थी आपकी 84 नंबर, ठीक है, सीट कितनी थी 988, 988 सीट थी। इस बार जो अभ्यर्थना अभी तक DOPT कार्मिक विभाग के पास है उसके अनुसार 587 पोस्ट बैठ रही है, तो कंपटीशन टफ होगा। प्री एग्जाम है या जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ 84 गई थी, ये बढ़ के आपकी 100 तक पहुंच सकती है, और उसी के अनुसार ST SC की कट ऑफ भी 85-90 तक जाएगी, कोई बड़ी बात नहीं है। नंबर ऑफ सीट कम है। और महिलाओं के लिए भी मैं कहूंगा, फीमेल जो कैंडिडेट है उनके लिए भी यहां पे कट ऑफ में कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिलने वाला। तो इसीलिए Rajasthan history art and culture से आपको सवाल बिल्कुल नहीं छोड़ना है, इसको भी पढ़ो। इसके लिए किताबों के लिए मैंने पहले बोला है, आप चाहो तो इसके लिए दीनदयाल पब्लिकेशन की किताब आती है, एक किताब लक्ष्य की बुक आती है, पनोरमा की बुक आती है। आप चाहो तो इसके अंदर जो है मनोरमा वो पब्लिकेशन का पढ़ सकते हो। तो ये पनोरमा से पढ़िए, चाहे आप इसमें पढ़िए लक्ष्य किताब से, चाहे पढ़िए इसमें आप हमारे राजस्थान हिंदी ग्रंथ अकेडमी, राजस्थान हिंदी ग्रंथ अकेडमी की किताबें आती है, उसको भी रेफर कर सकते हो, ठीक है। नीरज सिंह की किताब आती है कला संस्कृति की, अच्छी किताब है, उसमें भी डेटा कवर किया हुआ है। लक्ष्य किताब को मैं इसलिए बोलता हूं क्योंकि उसमें डिटेल में सब कुछ है, कुछ बाहर बचता नहीं, इसीलिए। और राजस्थान बोर्ड की जो RBSE board की किताबें हैं, हमारा राजस्थान और राजस्थान अध्ययन, उसको बेस मानना है इन टॉपिक के लिए। तो 14 सवाल, और मैं अपने ऐप पे अपने जो मैंने कोर्स स्टार्ट किया है वहां पे राजस्थान आर्ट एंड कल्चर, जो कि कहीं भी इंग्लिश में नहीं मिलता, मैं इंग्लिश में कंटेंट प्रोवाइड करूंगा आपको। ऑलरेडी मैं कर रहा हूं, हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम के लिए है, पर चूंकि इंग्लिश में कंटेंट नहीं मिलता तो हिंदी में भी इंग्लिश में भी दोनों में कंटेंट इस टॉपिक का कंप्लीट।
आगे बात करते हैं मॉडर्न हिस्ट्री, आधुनिक भारत। तो आधुनिक भारत से तकरीबन ज्यादा वेटेज नहीं था। देखिए हम लोग क्या करते हैं, आधुनिक भारत को बहुत अच्छे से पढ़े रखते हैं। आधुनिक भारत जो है ऐसा टॉपिक है जो सभी ने पढ़ा होता है, ये लोग छोड़ के आते हैं, ये सब पढ़ के आते हैं। लेकिन आधुनिक भारत से जो सवालों की संख्या थी वो मात्र 5 थी, मात्र 5 सवाल पूछे गए। तो इसको छोड़ना नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं पूरी एनर्जी आप यहां लगा दो, इसमें भी थोड़ा ध्यान लगाना पड़ेगा आपको। वेटेज देखिए, राजस्थान का एग्जाम है, सरकार ने डायरेक्शन दिया हुआ है कि राजस्थान के सवाल पूछो, तो 14 सवाल यहां पूछे गए। और देखते हैं फिर हमारी एंशिएंट और मिडिवल इंडिया, प्राचीन एवं मध्यकालीन भारत, प्राचीन एवं मध्यकालीन भारत से तकरीबन आपके 6 सवाल पूछे गए। तो 6 प्लस 5 इसको जोड़ोगे तो 11 का आंकड़ा बनेगा। यानी भारतीय जो हमारी जो सिस्टम है, आधुनिक भारत, प्राचीन भारत और मध्यकालीन भारत की जो हिस्ट्री है, उसे टोटल आपके 11 सवाल यहां पूछे गए हैं। ठीक है, अब बात करते हैं राज व्यवस्था की, जो सबका फेवरेट टॉपिक है। राज व्यवस्था सबका फेवरेट टॉपिक है। इंडियन और राजस्थान पॉलिटी, इंडियन और राजस्थान पॉलिटी ऑलमोस्ट दोनों का वेटेज इक्वल सा ही रहता है, ऑलमोस्ट दोनों का वेटेज इक्वल सा ही रहता है। यहां पे 24 सवाल पूछे गए थे राजस्थान और इंडियन पॉलिटी, राज व्यवस्था, भारतीय राज व्यवस्था को मिला के। ठीक है, तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट है। 150 में से आपके 24 सवाल इस राज व्यवस्था से पूछे जा रहे हैं। इसको बिल्कुल नेग्लेक्ट नहीं करना है, हमेशा लोग इसको पढ़ते भी हैं, इसको और अच्छे से दुरुस्त करना है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की बहुत प्रैक्टिस करनी है। मेंस के एग्जाम में, मुख्य परीक्षा में भी इसकी बड़ी वेटेज रहती है। और मैं आपको अपने मंच के माध्यम से ये भी कराने वाला हूं, करवा ही रहा हूं। इनफैक्ट मैंने काफी काम तो उसमें कर दिया है मेरे ऐप पे। और महंगी कोचिंग की कोई आवश्यकता नहीं साथियों, महंगी कोचिंग को कहो गुड बाय। सिर्फ नाम मात्र की फीस, वो भी इसलिए कि ऐप में और लोग हैं, ऊपर वाले की दया से कोई कमी नहीं है, तो ऐप में और से लोग इन्वॉल्व हैं, उनका घर चलता रहे, इसीलिए मैंने ये आपका सिस्टम यहां पे रखा है। उसके अलावा साथियों पांचवा जो है पॉइंट, जियोग्राफी, भूगोल। भूगोल के तीन हिस्से, राजस्थान, भारत और विश्व। राजस्थान, भारत और विश्व, इसमें मैंने तीन सेगमेंट किया। 13 सवाल पूछे गए राजस्थान के पोर्शन से, 5 सवाल आए भारतीय भूगोल, भारतीय जो हमारा भौगोलिक जो सिलेबस में चीजें दी गई हैं पाठ्यक्रम में, और विश्व के भूगोल से आपके या वर्ल्ड जियोग्राफी से 3 सवाल पूछे गए। तो हम इसको जोड़े, यदि आकलन करें तो 13 प्लस 5 18, 18 प्लस 3 21 सवाल, 21 सवाल भूगोल से, 24 पॉलिटी से थे, 21 भूगोल से। इसका भी इंपॉर्टेंट आपका वेटेज निकल के आता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट वेटेज, 21 सवाल। तो भूगोल और आपका यदि हम जियोग्राफी और हम पॉलिटी राज व्यवस्था को ऐड करें तो 24 प्लस 21 45 का आंकड़ा बनता है।
ठीक है, तो 45 एक अच्छा फिगर है, 150 में से इंपॉर्टेंट रहेगा। करंट अफेयर की बात करते हैं। करंट अफेयर आज के समय, जो आज का समय साथियों, करंट अफेयर ऐसा मुद्दा है ना कि सवाल इसमें पूछे ही जाना है, चाहे आप आरएस का एग्जाम दो, चाहे यूपीएससी का एग्जाम दो, चाहे एसएससी का एग्जाम दो, चाहे हमारे राजस्थान के आरएसएमएमबी जो अधीनस्थ बोर्ड के एग्जाम दो, करंट अफेयर तो ऐसा है जो हर जगह, चाहे विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर, कोई भी एग्जाम छोटे से लेकर चपरासी से लेकर के कलेक्टर तक की परीक्षा में करंट अफेयर अपनी अहम भूमिका निभा रहा है और निभाता रहेगा। गवर्नमेंट स्कीम्स, सरकारी योजनाएं और करंट अफेयर, इन दोनों को जोड़ के हम देखें, सरकारी योजनाओं का भी विशेष महत्व है। सरकारी योजनाओं को मैं चाहो तो आप भारतीय जो हमारी इकोनॉमी या राजस्थान की इकोनॉमी में भी डाल सकते हो, इकोनॉमिक सर्वे में भी दिया होता है, इकोनॉमिक रिव्यू में भी दिया होता है, लेकिन मैंने उसको अलग सेपरेट कर दिया है। हालांकि अर्थ जो राजस्थान का इकोनॉमिक सर्वे है उसमें भी सरकारी योजनाओं के बारे में विस्तृत तौर पे बात की गई होती है, लेकिन मैंने सेपरेट इसलिए किया है ताकि डिटेल में हम इसका एनालिसिस कर सकें। तो ऐसा है कि कुछ कुछ जो सवाल मैंने नंबर लिखे ना यहाँ पे, ये ओवरलैप करते हैं, उसको कुछ लोग बोलते हैं कि इकोनॉमी में आएगा, कुछ बोलते हैं करंट अफेयर और गवर्नमेंट स्कीम में आएगा। मैंने इसको अलग ही कैटेगरी बना दी, करंट अफेयर और सरकारी योजनाएं। इसका सबसे बड़ा खिलाड़ी जो अक्षय कुमार है, वो कौन है? अक्षय कुमार है इस खेल का, इंडस्ट्री का, वो है करंट अफेयर और गवर्नमेंट स्कीम दोनों जोड़ के 25 का आंकड़ा बैठता है। 25 सवाल करंट अफेयर और गवर्नमेंट स्कीम से पूछे गए। आप अपने आप इसका अंदाजा लगा सकते हैं कितना अहम है, कितना इंपॉर्टेंट है ये विषय। 25 सवाल 150 में से 1/6 तकरीबन आपका 16% के आसपास, 16% के आसपास करंट अफेयर का 16 से 17% करंट अफेयर और सरकारी योजनाओं का आंकड़ा है। इसके बिना तो सिलेक्शन हो ही नहीं सकता किसी भी हालत में, किसी भी कैटेगरी में इसके बिना सिलेक्शन नहीं हो सकता। मुख्य परीक्षा में भी इसकी वेटेज है। आज जो RS 21 का परीक्षा मेंस का एग्जाम हुआ, उसमें कुछ सवाल तो डायरेक्ट करंट अफेयर के आते हैं, कुछ सवाल ऐसे आते हैं जो डायरेक्टली करंट अफेयर से नहीं होते, लेकिन आपके आंसर राइटिंग को मजबूत बनाने के लिए आप करंट अफेयर से उसे लिंक कर सकते हैं, अच्छे मार्क्स मिलते हैं। उदाहरण के तौर पे फॉर एग्जाम्पल करंट अफेयर में जो बातें की गई हैं उनको जोड़ो, आप कनेक्ट करो, तो you have to connect the unconnected dots. जो बिंदु आपके जुड़े हुए नहीं है उनको जोड़ दोगे ना करंट अफेयर से, मुख्य परीक्षा में भी आप ज्यादा नंबर ले पाएंगे। तो फॉर एग्जाम्पल, फॉर इंस्टेंस, जो बात मैं इस ऐप पे करता भी हूं, कोर्स की बात जब मैंने करी, मेंस की टेस्ट सीरीज, RS mains की टेस्ट सीरीज भी आज कल में स्टार्ट वहां पे हो जाएगी।
उसके अलावा साथियों इकोनॉमी अर्थशास्त्र की बात करें तो भारत, वर्ल्ड और राजस्थान, इंडिया, वर्ल्ड और राजस्थान, तीन हिस्सों में बांटा। अर्थशास्त्र को भी तीन हिस्सों में। इंडियन इकोनॉमी का मतलब भारतीय अर्थशास्त्र मतलब जनरल वे में जीडीपी की बात, सकल घरेलू उत्पाद। उसके अलावा हम यहाँ बात करते हैं नेशनल इनकम की, राष्ट्रीय आय, इन्फ्लेशन, महंगाई के मुद्दे, सीपीआई, डब्ल्यूपीआई जो कॉमन बातें हैं वो इंडिया पोर्शन भारतीय हिस्से में। वर्ल्ड की इकोनॉमी में मैंने आपके जो बात करी, जो हमारे आईएमएफ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड हो गया, अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष, वर्ल्ड बैंक, ठीक है। उसके अलावा तमाम जो इंडेक्सेस आते हैं, वर्ल्ड बैंक रिपोर्ट छापता है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, उसमें भारत की क्या रैंक है, किसने टॉप किया, ये बातें आपकी वर्ल्ड के अंदर आ गई। और राजस्थान की इकोनॉमी, राजस्थान का इकोनॉमिक सर्वे, राजस्थान का इकोनॉमिक सर्वे। तो अगर आप इसको एनालिसिस करो तो मैंने इंडिया प्लस वर्ल्ड को 7 सवाल यहां पे आए हैं 2021 की परीक्षा में, और 7 सवाल राजस्थान से हैं, टोटल मिला के 14, टोटल मिला के 14 सवाल बनते हैं अर्थशास्त्र से 150 में से। ये भी एक अच्छा फिगर है, नेग्लेक्ट इसको बिल्कुल भी नहीं कर सकते। 14 सवाल और राजस्थान के आर्थिक सर्वेक्षण, इकोनॉमिक सर्वे का यहां पे बहुत महत्वपूर्ण योगदान। अब आगे जो बात करने वाला हूं आपसे, वो सबसे बड़ा अंतरराष्ट्रीय खिलाड़ी, इंटरनेशनल प्लेयर, जो कि सफलता के मार्ग पे एकदम पहुंचा देगा, जहां पे आपको करना ही है फोकस। एक तो मैंने आपसे बोला कि भारतीय राजव्यवस्था पे और करंट अफेयर पे फोकस अच्छे से करो, बिल्कुल करना है। उसके अलावा दो विषय ऐसे लेके आया हूं आपके लिए मैं, जिस पे फोकस बिना करे अगेन सफलता के चांस बहुत कम हो जाते हैं। जिस प्रकार का कंपटीशन है, नंबर ऑफ सीट्स कम है, कट थ्रोट कंपटीशन, गला काट कंपटीशन हो रहा है, कलम की लड़ाई के युग में आपको इसमें महारत हासिल करनी पड़ेगी। तो साथियों, साइंस एंड टेक्नोलॉजी, विज्ञान और तकनीक की जहां तक बात है, इसके 20 सवाल, विज्ञान और तकनीक के 20 सवाल पूछे गए। पिछली बार 2018 में भी 20 सवाल आए थे, 2016 में भी इसके 20 सवाल पूछे गए थे। सबसे बड़ा खिलाड़ी तो ये भी हो रहा है विज्ञान और तकनीक, फिक्स है। और I think आप देखो कि 100 के बाद आंकड़ा है 101 से 102 से साइंस एंड टेक का और गणित का चालू हो जाता है। फिर दूसरा आपका रीजनिंग और मैथ्स, गणित और तार्किक क्षमता, गणित और तार्किक क्षमता जिसमें रीजनिंग, एप्टीट्यूड और जनरल मैथमेटिक्स 10वीं क्लास की वो शामिल है। वो गणित के सवाल जो आते हैं, रीजनिंग तार्किक क्षमता के एप्टीट्यूड के सवाल जो आते हैं, उसका आंकड़ा 20 है। 20 सवाल आपके गणित और तार्किक शक्ति क्षमता से पूछे जाते हैं, 20 सवाल।
तो आप देखो, जोड़ो 20 प्लस 20 40 सवाल, 40 सवाल और करंट अफेयर के 25, तो 40 प्लस 25 का आंकड़ा हिसाब लगाओगे तो बन जाएगा आपका 65। 65 सवाल 150 में से किस विषय से आ रहे हैं? रीजनिंग, तार्किक क्षमता, गणित, मैथ्स, साइंस एंड टेक्नोलॉजी, विज्ञान और तकनीक, और करंट अफेयर और सरकारी योजनाएं, गवर्नमेंट स्कीम। 65 सवाल 150 में से लगभग आधा पेपर जा रहा है। और इसमें आप भारतीय अर्थव्यवस्था जोड़ दोगे 24 सवाल, तो 65 प्लस 24 करोगे तो ये आपका बन जाएगा 89। 89 सवाल, सिलेक्शन की गारंटी, सिलेक्शन हो गया। लेकिन क्या होता है, ये तो 89 के 89 सवाल किसी के सबके तो सही होते नहीं, कितना भी पढ़ जाओ कुछ गलतियां तो होती भी, एरर भी होते हैं, कुछ हमको समझ नहीं आता। इसीलिए हमको सभी विषयों पे फोकस करना पड़ता है, क्योंकि अगर 89 आपके सही हो गए तो आपका सिलेक्शन सही है, कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। लेकिन आप इसको छोड़ दिया तो मेंस में क्या करोगे, पहली बात ये। और 89 के 89 सही हो इसकी भी गारंटी नहीं होती है, गलतियां इंसान से होती है, ह्यूमन एरर उसका नेचर है। उसके अलावा साथियों एक विषय और जोड़ा गया था, टूरिस्ट सर्किट। टूरिस्ट सर्किट परिपथ, ये आपका सिलेबस में लास्ट टाइम पे जोड़ा गया था, टूरिस्ट सर्किट परिपथ, ठीक है, नया एडिशन था। इससे भी आपका एक सवाल आया था, जो हर बार नया एडिशन होता है उससे एक दो सवाल। इस बार मुख्य परीक्षा में आपका जियोलॉजिकल हेरिटेज साइट जोड़ा गया भूगोल के अंदर, ज्योग्राफी में, वहां से सवाल आया। तो नए विषयों से सवाल आना स्वाभाविक है। इस बार भी जो नया टॉपिक जोड़ा जाएगा सवाल उससे आएगा। तो टूरिस्ट सर्किट या परिपथ जोड़ा गया था, उससे आपका एक सवाल पूछा गया था और इस बार भी पूछा जाएगा। तो ये हमारा आंकड़ा 180 मिनट 150 सवाल और उसका एनालिसिस, कहानी मैंने आपको बता दी है किस पे ज्यादा फोकस करना है, नेग्लेक्ट किसी को नहीं करना है, सबको साथ लेके चलो। और मैं अपने ऐप के माध्यम से पूरी कोशिश करूंगा कि सवाल आपके एग्जाम में फंसे। आरएस मुख्य परीक्षा पे जो test series start कर रहा हूं मैं RAS 360 app पे, वहां पे भी मेरी पूरी कोशिश कि सवाल उसी दायरे के इर्द गिर्द घूमे, राइटिंग स्किल की प्रैक्टिस करेंगे डिटेल मैनर में। इंग्लिश मीडियम में कंटेंट कहीं नहीं मिलता, मैं प्रोवाइड करूंगा पूरा का पूरा। हिंदी माध्यम में भी, अब इंग्लिश के साथ साथ हिंदी माध्यम में भी, दोनों माध्यमों में कंप्लीट काम हम करके दे रहे हैं, ठीक है। तो अब माध्यम की चिंता नहीं। दूसरी बात, इसमें एक जो सवाल लोग मुझसे लगातार पूछते रहते हैं और सब आप लोगों के मन में भी एक क्यूरियोसिटी रहती है, आशंका रहती है कि नोटिफिकेशन कब आएगा, मैं तभी अपनी किताब चालू करूं, तब तक तो मैं सोता रहता हूं। तो पहली चीज साथियों, खाली नोटिफिकेशन के भरोसे बैठोगे, सबसे बड़ी मिस्टेक कर रहे हो।
पहली चीज, आपको अपनी दिनचर्या में आरएस की तैयारी को शामिल करना है। डेली जितना हो सकता है उतना पढ़ने की कोशिश कीजिए, चाहे 6 घंटे हो चाहे 10 घंटे हो, जो भी आपका टाइम आपको मिलता है। रही नोटिफिकेशन की बात, जो मैं आपको हमेशा सटीक जानकारी देता रहा हूं, eo/ro exam के लिए मैंने बताया, तारीख आपके सामने। आरएस परीक्षा के लिए भी आज खुल के बोल रहा हूं आपसे, अभी तक अभ्यर्थना डीओपीटी के पास नहीं पहुंची है। मेरी बात 3 दिन पहले हुई थी, वहां पे डीओपीटी ने कहा था कि पूरी कोशिश कर रहे हैं कि सितंबर में अभ्यर्थना जो है डीओपीटी के पास भेज दें। अभ्यर्थना आने के बाद, मिलने के बाद आरपीएससी उसका तकनीकी परीक्षण के नाम पे समय लेता है और तकरीबन 1 से 1.5 महीना उसमें ले लेता है। तो हम मान सकते हैं कि अगर सितंबर में अभ्यर्थना आरपीएससी के बाद चली जाती है तो अक्टूबर तक, अक्टूबर एंड या अक्टूबर मिड तक नोटिफिकेशन आ सकता है। और अक्टूबर एंड अक्टूबर मिड तक नोटिफिकेशन आए तो आरएस का जो प्री का हमारा एग्जाम है उसमें आप 3 महीने जोड़ दो नोटिफिकेशन आने से, तो तकरीबन ये आपका जनवरी एंड या फरवरी में हो सकता है, बजट के आसपास। बजट से ये ओवरलैप कर सकता है। अगेन यहां पे कंडीशन क्या है? कंडीशन ये है कि अभ्यर्थना भेजे। आमतौर पे आरपीएससी के साथ में हमेशा ये देखने को मिला है, जो विगत की परीक्षाएं हुई, चाहे 18 का हो पेपर, उसमें भी ये देखने को मिला कि आरएस प्रीवियस जो एग्जाम है उसका पूरा रिजल्ट आता है, फाइनल रिजल्ट इंटरव्यू के बाद का, उसके बाद नई भर्ती का आगाज होता है। ठीक है, इस बार सरकार थोड़ी जल्दी कर रही है, इलेक्शन का फैक्टर है, लेकिन हम अभी स्पष्ट तौर पे ऐसा नहीं कह सकते कि भर्ती अक्टूबर में आ ही जाएगी। ये संभावना काफी प्रबल है, इस साल आने की संभावना बहुत प्रबल है, क्योंकि इंटरव्यू भी जैसे तैसे इस साल निपटा ली जाएंगे तो भर्ती तो आ जाएगी, लेकिन अक्टूबर में आए, नवंबर में आए, ये थोड़ा आगे पीछे होगा। मैं सटीक जानकारी आपको जब मुझे मिलेगी, आरपीएससी जाऊंगा, जब कार्मिक विभाग जाऊंगा, आपसे साझा कर दूंगा इस मंच के माध्यम से। अभी आपको क्या करना है, इसकी चिंता नहीं करनी, ये तो आना ही है, आगाज है, काम चल रहा है, इस पे काम करो, इस पूरे सिस्टम पे काम करो। इस पूरे सिस्टम पे काम करोगे, मैं लिख के दे रहा हूं आपको, आप 150 में से कम से कम 110 से 120 सवाल तक आप सही करके आ सकते हैं, RAS PRE में मास्टरी कर सकते हो। लेकिन RAS PRE में मास्टरी करने से फाइनल सिलेक्शन नहीं होता, हमें मुख्य परीक्षा को भी साथ में लेके चलना है। इसलिए पेपर 4 हिंदी अंग्रेजी जो कि गेम चेंजर है उस पर काम करो, और पेपर 1 2 3 उसको भी समान तौर पर लेके चलो। 2 घंटा मुख्य परीक्षा का दो। जहां तक eo/ro की बात है, मेरा बैच जो चल रहा है आरएस और eo/ro को क्लब करके, मैंने हमेशा कहा कि eo/ro RS को साथ में लेके चलो, क्योंकि इसका एग्जाम तो मई में होना है, आपका तारीख आ चुकी है। आरएस का एग्जाम प्री एग्जाम ईओ से पहले हो जाएगा, तो इसको दोनों को साथ में लेके चलना है।
कोशिश करो साथ में लेके चलने की, हो जाएगा, क्योंकि प्री का सिलेबस और इसका सिलेबस सेम है, अलग से खाली पार्ट बी ही पढ़ना है ईओ में। ये मैंने बैच स्टार्ट कर दिया है, पूरा पार्ट बी कंप्लीट करवा रहा हूँ यहाँ पे। अब महंगी फीस को कहो गुड बाय, 80,000 90,000 कोई जरूरत नहीं देने की, लाख रुपए खर्चा करोगे फिर गारंटी है सिलेक्शन की। सिलेक्शन की गारंटी किसी के कहने से नहीं होती, सिलेक्शन गारंटी आपकी खुद की मेहनत, आपने कितनी ईमानदारी से मेहनत किया उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। तो मेरा यूपीएससी का अनुभव रहा, 2 बार यूपीएससी का इंटरव्यू दिया, जो मैंने देखा उस आधार पे आपको ये बताया है। और मैं ये भी कहना चाहूंगा आपसे कि पूरी कोशिश, ईमानदारी, लगने से सफलता 101% आपको मिलेगी। तो साथियों, जय भारत, जय राजस्थान, और आरएस की तैयारी को, eo/ro की तैयारी को ईमानदारी से करते रहिए। ये मेरा आखिरी आपको संदेश। मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ऐप का लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से आप देख सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आपका, thank you very much.